Cookies तो आपने बहुत खाए होंगे, मगर ऐसे Healthycookies जिसमें ना आटा, ना maida, ना चीनी, ना गुड़, ना khajoor और ना ही अंडा है, आपने ऐसे cookies तो शायद ही खाए होंगे। आप सोच रहे होंगे कि आखिर ये बने कैसे हैं, इतने क्रंची और साथ ही में इसमें प्रोटीन, कैल्शियम, ओमेगा थ्री और ढेर सारे मिनरल्स हैं। स्पेशली विंटर्स में तो इसे खाकर मज़ा ही आ जाएगा, क्योंकि इसमें चिक्की की तरह गुड़ या चीनी बिल्कुल भी नहीं है, मगर ये वैसे ही क्रंची है। और बेस्ट पार्ट है कि इसको बनाने में सिर्फ एक मिनट का काम है। इस हॉलिडे सीज़न में आप ये guiltfreecookies बनाएं और मज़े से एंजॉय करें। और आप इसके क्रंच का अंदाज़ा तो इसे देखकर लगा ही सकते हैं। अब मैं इसकी आवाज़ भी आपको सुनाती हूँ। क्यों आ गया ना मुंह में पानी? तो आइए हम फटाफट से रेसिपी को शुरू करते हैं, मगर उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ उसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। चैनल पर आप नए हैं तो उसे सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करें ताकि आपको मेरी नई वीडियोस की अपडेट्स मिल सके। मैंने वन फोर्थ Cup के करीब लिए हैं सफ़ेद वाले तिल, इसको मैंने रोस्ट नहीं किया है, ये कच्चे तिल ही हैं। साथ ही मैं वन फोर्थ Cup डाल रही हूँ मूँगफली के दाने। मेरे पास ये हल्के से रोस्टेड और सॉल्टेड Peanuts थे, मैंने वही यूज़ कर लिए हैं। इनको बस हल्का सा ब्रेक कर दिया है दो पीसेस में। आप क्वांटिटी कम या ज़्यादा अपनी चॉइस से किसी भी चीज़ की ले सकते हैं। अब मैं इसमें डाल रही हूँ दो बड़े चम्मच Pumpkin Seeds। Pumpkin Seeds में healthy fats, protein, zinc, iron, magnesium वगैरह बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स होते हैं जो कि हमारे हेल्थ के लिए बहुत अच्छे हैं। साथ ही में दो बड़े चम्मच डाले हैं मैंने Sunflower S। Sunflower Seeds में एंटीऑक्सीडेंट्स भरपूर होते हैं और ये हमारे इम्यून सिस्टम के लिए बहुत ही अच्छा है। साथ ही में हेल्दी फैट्स तो इसमें हैं ही। अब मैं इसमें दो बड़े चम्मच ले रही हूँ फ्लेक्स सीड। फ्लेक्स सीड में बहुत ही अच्छे अमाउंट में प्रोटीन, फाइबर और ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स होते हैं। अगर आपके पास इनमें से कोई सीड्स नहीं है तो आप स्किप भी कर सकते हैं। अब मैंने दो बड़े चम्मच लिए हैं किशमिश। मैंने यहाँ पर गोल्डन और ब्लैक दोनों किशमिश लिए हैं, जो काली द्राक्ष आती है वो, और मैंने गोल्डन वाली जो हमारी किशमिश होती है वो ली है। और साथ ही में एक पिंच मैंने डाला है इसमें सॉल्ट। ड्राई Ingredients तो हमारे रेडी हो गए। अब हम इसे बाइंड करेंगे, तो उसके लिए हम ले रहे हैं एक बनाना। मैंने पूरा नहीं लिया है, मैंने थ्री फोर्थ बनाना के करीब लिया है। मैं आपको ना क्वांटिटी इसकी प्यूरी करके ही बताऊंगी क्योंकि बनाना के साइजेस अलग-अलग होते हैं। तो मैंने इसको मिक्सी जार में डाल लिया है और अब मैं इसका एक प्यूरी बना लूँगी। प्यूरी हमारी एक कटोरी रेडी हुई है। इसी कटोरी से मैंने तिल और Peanuts को मेजर करके लिया था। मैं इसमें थोड़ा-थोड़ा करके प्यूरी डाल रही हूँ। मैंने अभी दो चम्मच डाले हैं और उसके बाद हम इसको मिक्स करते जाएंगे। इस रेसिपी में बेस्ट पार्ट यही है कि कोई बहुत एग्जैक्ट मेजरमेंट की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हम इसमें अपने मन से सीड्स वगैरह की जो क्वांटिटी है उसको कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो हम इसमें अच्छे से इसको मिक्स करते जाएंगे और थोड़ी थोड़ी करके प्योरी डालेंगे। जैसे जैसे वो सीड्स हमारे बनाना प्योरी को थोड़ा एब्जॉर्व करते जाएंगे, हम इसमें ऐड करते जाएंगे, क्योंकि इसमें अगर हम बहुत ज़्यादा बनाना प्योरी डाल देंगे तो जो हमारे कुकीज़ बनेंगे वो चूई बनेंगे, वो क्रिस्पी नहीं बनेंगे। इसलिए हमें बहुत ज़्यादा प्योरी इसमें नहीं डालना है, बस एक हल्की सी इसमें बाइंडिंग आ जाए बस। अब मैं इसमें एक स्पून और डाल रही हूँ बनाना प्योरी की और मैं इसको भी अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। हमने जो इसमें किशमिश डाली है वो उसको हल्की सी स्वीटनेस देंगी हमारी कुकीज़ को और बनाना की भी स्वीटनेस होगी। बहुत ज़्यादा स्वीट नहीं होते हैं ये कुकीज़, मगर जो नट्स और सीड्स का क्रंच आएगा बेक होने के बाद और वो हल्की सी किशमिश और बनाना की मिठास, बहुत ही अमेजिंग कॉम्बिनेशन है। और ये मैंने हाफ टी स्पून और डाल दी है बनाना प्यूरी और इसको मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो ये हमारा बैटर एकदम रेडी है। ये देखिए ऐसा टेक्सचर होना चाहिए, बस हल्की सी बाइंडिंग आ जाए बनाना के साथ। और अगर बाई चांस आपने ज़्यादा डाल दी है बनाना प्यूरी, कोई टेंशन की बात नहीं है, आप इसमें थोड़े से नट्स और सीड्स और ऐड कर दें, क्योंकि ये रेसिपी में यही तो फ़ायदा है कि इसमें कोई परफेक्ट मेजरमेंट वगैरह कुछ भी नहीं है। और बेस्ट पार्ट है कि इसको बनाने में कोई भी मेहनत नहीं लगती है। आपके पास अगर आधा बनाना भी है तो आप फटाफट से एक इसको बना सकते हैं। और ये जो हमारी प्योरी थी उसमें से दो चम्मच के करीब बच गई है, तो अगर आप इतनी quantity of nuts and seeds में हाफ बनाना लेंगे तो आपके लिए इनफ है। और ये मैंने यहाँ पर बेकिंग ट्रे पर एक बेकिंग पेपर बिछा के ग्रीस कर लिया है और इस पर मैं डाल रही हूँ ये कुकीज़। बस इसमें यही ध्यान रखना है कि हम इसको एकदम पतला स्प्रेड करेंगे और इसको हम हाथ से नहीं डाल सकते क्योंकि ये बाइंडिंग तो है नहीं बहुत ज़्यादा इसमें, तो बस हम ऐसे इसको स्पून की हेल्प से इसको स्प्रेड कर देंगे। बस ये ध्यान रखना है कि एकदम पतली लेयर में हम इसको लगाएं, जितनी पतली होगी अच्छे से सिकेगी और एकदम बढ़िया सा क्रंच आएगा इसमें। जनरली हम विंटर्स में चाहते हैं कि हमारी डाइट में हम नट्स और सीड्स को इंक्लूड करें, तो हम चिक्की या लड्डू वगैरह बनाते हैं, उसमें हमें घी या चीनी गुड़ वगैरह डालना पड़ता है। इसको हम आराम से इंजॉय कर सकते हैं बिना किसी टेंशन और गिल्ट के। स्पेशली डायबिटिक पेशेंट्स जो हैं या फिर जिनको ग्लूटेन फ्री चाहिए उनके लिए तो ये बेस्ट कुकीज़ हैं। सारे मिनरल्स और एंटीऑक्सीडेंट्स इसमें पैक्ड हैं। तो ये लीजिए हमारे कुकीज़ रेडी हो गए। मैंने थोड़े बड़े साइज़ के बनाए तो पाँच बने हैं मेरे। आप इसमें साइज़ अपने हिसाब से छोटे या बड़े कर सकते हैं। अब हम इन्हें बेक करेंगे, तो इसके लिए मैंने अवन को प्रीहीट कर लिया है 140 डिग्री सेंटीग्रेड पर और इसको मैं 30 टू 35 मिनट्स तक या फिर इसका कलर गोल्डन होने तक इसको बेक कर लूँगी। टाइम 40 मिनट्स तक भी लग सकता है, क्योंकि अगर आप कम बेक करेंगे तो वो चूई कुकीज़ बनेंगे। अगर आप थोड़ा सा अच्छे से इसको गोल्डन होने तक बेक करेंगे तो वो हमारे एकदम क्रिस्पी बनेंगे। और आप चाहें तो इसको कढ़ाई में भी बेक कर सकते हैं एकदम लोएस्ट फ्लेम पर। तो लीजिए हमारे कुकीज़ एकदम बेक होके रेडी हो गए। कितना बढ़िया सा गोल्डन कलर आया है। अभी थोड़े ये गर्म है, मैं आपको लेकिन दिखाती हूँ कि ऐसे कलर पे ही आप इसको निकालें अवन से। ये देखिए, I am sure आपको भी देखकर मन कर रहा होगा इसको टेस्ट करने का। मुझसे तो रुका नहीं जा रहा, लेकिन मैं इसको थोड़ी देर के लिए वायर रैक पे ठंडा करने के लिए रख रही हूँ। ज़्यादा नहीं, 10 से 15 मिनट में ये ठंडे हो जाएंगे। तो लीजिए, हमारे कुकीज़ एकदम रेडी है। अब मैं इसे ब्रेक करके दिखाती हूँ ताकि आपको इसकी क्रंचीनेस का अंदाज़ा लग सके। ये देखिए कितने क्रंची हैं हमारे कुकीज़, मुझसे तो अब रुका नहीं जा रहा। तो देर किस बात की है, आप भी फटाफट से ये कुकीज़ बनाइए और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ एंजॉय कीजिए। अगर वीडियो अच्छी लगी तो एक लाइक तो बनता है और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और अपने फीडबैक ज़रूर शेयर करें और मुझे सपोर्ट करें। अगर मेरे चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो प्लीज़ उसे सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करें ताकि आपको मेरी नई वीडियोज़ की अपडेट्स मिल सके। मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, happy holidays, bye.